Hello everyone, welcome to our YouTube channel Exam Express. मैं आयुष आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे चैनल पे। तो जैसा कि आपको यहां पे दिख रहा होगा, क्यों शहबाज शरीफ की ची, आ, का चीनी दौरा बना भारत के लिए सिरदर्द। तो ये सोचने वाली बात है कि अभी शहबाज शरीफ जो है वो चाइना के टूर पे हैं, तो ये इंडिया के लिए सरदर्दी कैसे है, यही हम लोग इस वीडियो में जानने वाले इन डिटेल। और हम लोग CPEC corridor के बारे में भी जानेंगे वीडियो में। तो वीडियो को बिना स्किप करे ज़रूर देखें और लास्ट तक देखें ताकि आपको पूरा अच्छे से इन डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो यहाँ पे सबसे पहले अगर मैं बात करूँ, जैसा कि यहाँ पे है कि शहबाज शरीफ जो है वो xi Jinping से मिलने गए हैं बीजिंग पे। दो दिन का उनका टूर रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो उसमें म्यूचुअल कॉरपोरेशन के ऊपर डिस्कस करने गए हैं। एज सभी को पता है यहाँ पे कि पाकिस्तान जो है बहुत बड़ी मुसीबत में है, उसके पास पैसा नहीं है, गरीबी वहाँ बहुत ज़्यादा है और अभी जो वहाँ पे फ्लड्स आए थे उसकी वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो चुकी है, जो कि वहाँ की गवर्नमेंट जो है शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर वो हेल्प मांग रहे हैं जगह जगह जाके। तो चाइना से अभी वो चाइना जो गए हैं वहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन के लिए गए हैं ताकि जो चाइना ने बहुत सारा कर्जा दे रखा है पाकिस्तान को वो माफ़ हो सके। अल्टीमेटली उससे यही फ़ायदा होगा कि जो पाकिस्तान को कर्जा देना है, मतलब वापस करना है पैसा चाइना को, वो उसे वापस नहीं करना पड़ेगा, या तो उसके लिए थोड़ा टाइम मिल जाए उनको, एक्सटेंशन हो जाए टाइम का, या फिर उनको ये कर्जा जो है वो वापस वा, माफ़ हो जाए ताकि पाकिस्तान जो इस क्राइसिस में है उससे बाहर आ सके। बट ऐसा बोला जा रहा है कि वहाँ पे जो डिस्कशन होगा वो CPEC corridor को भी लेके होगा। एज CPEC corridor आपको पता ही होगा, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। इसी में यहाँ पे फेसबुक पे उन्होंने पोस्ट की थी कुछ फ़ोटोज़ शहबाज शरीफ ने, यहाँ पे उन्होंने कम यहाँ पे पोस्ट करके यहाँ पे उन्होंने उस पर कैप्शन डाला था, agreed to increase multilateral cooperation between China and Pakistan including CPEC and further strengthening strengthen to the strategic partnership. तो यहाँ पे पार्टनरशिप जो है चाइना और uh, पाकिस्तान के बीच में, चाइना और पाकिस्तान के बीच में, इसके ऊपर सारी बात हुई है कि इसको और कैसे स्ट्रॉन्ग किया जाए और यहाँ पे चाइना को जो है फ़ायदा कैसे हो सकेगा चाइना वो देखेगा। वहीं पे अभी शहबाज शरीफ जो है यहाँ पे यूएसए से भी उनको बहुत ज़्यादा हेल्प मिल रही है और जो अभी वो गए हैं वहाँ पे चाइना में, तो यहाँ पे यूएसए की भी नज़र बनी हुई है। अभी यूएसए अभी तक यूएसए ने कुछ कमेंट तो करा नहीं है, बट अभी सबको पता है कि यूएसए जो है एंटी चाइना बन चुका है, उसको चाइना से अभी बिल्कुल भी नहीं बन रही। एज यूएसए लीडिंग पावर है, बट उसका दबदबा यहाँ पे कम होता चला जा रहा है। अब यहाँ पे हम लोग ये पोस्ट देख लेते हैं, ये शहबाज शरीफ ने पोस्ट किया था, यहाँ पे मिले थे वो यहाँ पे xi Jinping से, तो उसका ये पोस्ट किया था उन्होंने अपने फेसबुक हैंडल में। एज सबको पता है कि पाकिस्तान जो है एक बहुत बड़े क्राइसिस में है और उसको बचाने के लिए यहाँ पे पैसा चाहिए बहुत सारा, तो इसीलिए वो हर पावरफुल नेशन के पास जाके मदद मांग रहे हैं, चाहे वो अमेरिका हो चाहे वो चाइना हो। यहाँ पे शहबाज शरीफ की जो फॉरेन पॉलिसी है ये आपको देखने को अच्छी मिलेगी, अच्छी फॉरेन पॉलिसी है। एस वो यहाँ पे किसी का भी नाराज़ नहीं कर रहे हैं किसी को। अभी कुछ दिन पहले ही बात है, चाइना जो है नाराज़ चल रहा था इनसे, बिकॉज इनका जो रिलेशनशिप है वो अमेरिका की तरफ रुख ज़्यादा स्ट्रांग हो रहा था। बट यहाँ पे अभी चाइना जाके xi Jinping से मिल के यहाँ पे शहबाज शरीफ ने ये भी बता दिया है कि उनके जो रिलेशन है चाइना से वो भी स्ट्रांग है, ताकि जो कर्ज उनको वापस करना है चाइना को उसमें उन्हें राहत मिल सके या फिर वो माफ़ हो सके। बिकॉज वो कर्ज इतना ज़्यादा है ना कि चाइना उसको पे बैक कर ही नहीं सकता, सॉरी पाकिस्तान उसको पे बैक कर ही नहीं सकता चाइना, चाइना को। और ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी पाकिस्तान के लिए अगर ऐसा कुछ होता है, चाइना उनकी हेल्प नहीं करता है। बिकॉज यहाँ पे अमेरिका तो हेल्प कर ही रहा है, बट चाइना की भी हेल्प की उन्हें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और उनकी फॉरेन पॉलिसी बहुत अच्छी वर्क भी कर रही है, यहाँ पे देखने को मिलेगा। क्योंकि शहबाज शरीफ जो यहाँ पे किसी को भी नाराज़ नहीं कर रहे, चाहे वो अमेरिका हो चाहे वो चाइना हो, जो बाइडन और xi Jinping दोनों को नाराज़ नहीं कर रहे वो, और अपना काम निकलवा रहे हैं जो उनको निकलवाना चाहिए अपने लोगों के लिए। बट यहाँ पे जैसा कि इमरान खान का पता होगा सबको, इमरान खान जब थे तो उन्होंने यहाँ पे दोनों को ही प्रेफरेंस नहीं दिया था, चाहे वो चाइना हो चाहे वो, अ, यूएसए हो। इसीलिए यहाँ पे वो हमेशा से बोलते भी आए कि ये गवर्नमेंट बिकी हुई गवर्नमेंट है। और यहाँ के जो बात है, यहाँ पे टॉप ऑफिशियल्स भी जो हैं, यहाँ पे पूरा कंट्रोल चलता है उन्हीं का यहाँ पे। और यहाँ पे अभी बात ये भी आ रही है कि जो आर्मी जनरल है पाकिस्तान के, वो भी यहाँ पे चाइना के विजिट पे जा सकते हैं, बट अभी तक गए नहीं है। ऐसे यहाँ पे आप चाइना के xi Jinping और पाकिस्तान के शहबाज शरीफ की फ़ोटो देख सकते हैं। एज उन्होंने ये भी बोला, my discussion with Chinese leadership will focus on revitalization of CPEC among many other things. Second phase of CPEC promises to usher in a new era of social economic process that will uplift quality of people's life. There is lot to learn from Chinese economic miracle. अब यहाँ पे CPEC की इंपॉर्टेंस पाकिस्तान के लिए इसलिए बढ़ जाती है बिकॉज अगर वो कॉरिडोर बनता है ना, तो यहाँ पे रेलवे का, एयरलाइन का, प्लस रोड सर्विसेज का बहुत अच्छा पाकिस्तान में कनेक्शन हो जाएगा और यहाँ पे जो कॉस्ट, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट वगैरह है ये सब भी बहुत कम हो जाएगी। प्लस इसके साथ ही बहुत सारे लोगों को रोजगार भी यहाँ पे मिलता है। बट अभी cpec corridor में चाइना जो है इतना पैसा इन्फ्यूज़ नहीं कर रहा है बिकॉज ऑफ सम रीजंस। बहुत ही बड़ा प्रोजेक्ट है ये, मल्टी मिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट है ये। अगर आप मैं CPEC की बात करूँ ना तो ये 3000 किलोमीटर का लॉन्ग रूट है, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है चाइना के north east Xinjiang Uyghur autonomous region से लेके ग्वादार पोर्ट तक, पाकिस्तान के एंड तक। अब इसमें यही है कि with western provisions of Balochistan in Pakistan. अब इसमें यही है कि ये जो चाइना ये वर्क कर रहा है, इसने यहाँ पे ग्वादार पोर्ट लेना है और इससे दिक्कत इंडिया को इसलिए है, यहाँ पे अगर हम समझेंगे कि ये जो स्टार्ट हो रहा है ना, यहाँ पे मैं मैप के साथ आपको समझाता हूँ। उससे पहले हम लोग CPEC के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। जो CPEC है china pakistan economic corridor इसकी फुल फॉर्म हो गई। एक ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है पाकिस्तान का, ताकि वो एक बेटर ट्रेड की तरफ पहुँच सके चाइना के साथ और अदर कंट्रीज जो भी उसके रीजन में आती है उनके साथ। ये अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी, टू थाउजेंड फिफ्टीन को लॉन्च हुआ था xi Jinping और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ के साथ, जिन्होंने 51 एग्रीमेंट साइन किए थे यहाँ पे, ठीक है। एमओयू जो हो गए 51 और यहाँ पे 46 बिलियन डॉलर का ये बहुत ही बड़ा ह्यूज अमाउंट का एक ये पाकिस्तान का प्रोजेक्ट है, सीपैक china pakistan का प्रोजेक्ट है, China Pakistan economic corridor. The goal of CPEC is both to transform Pakistan economy by modernizing its road, railway, air and energy transportation system, जैसा कि मैंने आपको बता ही दिया। और ये भी मैंने आपको बता दिया कि ये ग्वादार पोर्ट तक कराची और चाइना के शीजिंग, शीजैंग प्रोविंस से यहाँ तक कनेक्ट होगा ये। अब इसी में अगर हम लोग मैप देखें, उससे पहले आपके लिए एक यहाँ पे वीडियो है जिसको आपको देख के समझ आएगा कि यहाँ शहबाज शरीफ एक्चुअली में कर क्या रहे हैं। शहबाज शरीफ यहाँ पे अमेरिका के भी साथ खड़े हैं और यहाँ पे चाइना के भी साथ खड़े हैं, दोनों का यहाँ पे सपोर्ट ले रहे हैं ताकि चाइना की इकोनॉमी को वो क्राइसिस से बाहर निकाल सके। बट यहाँ पे इमरान खान जो है वहाँ पे वो यही बोलते जा रहे हैं बार बार कि ये इंपोर्टेड गवर्नमेंट है, जितना भी इसका काम होता है बाहर से चलता है, ये गवर्नमेंट खुद वर्क नहीं करती, या तो पाकिस्तान के कहने पे या तो चाइना के कहने पे, इन दोनों के कहने पे वर्क करती है। एज जब इमरान खान की गवर्नमेंट थी तब यहाँ पे वो किसी से भी उनकी उतनी अच्छी बनी नहीं जब उनकी गवर्नमेंट थी ना, चाहे वो अमेरिका हो चाहे वो चाइना हो। अब हम लोग बात कर लेते हैं सीपैक के बारे में। तो जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, यहाँ पे ये शीजैंग वो हुआ प्लेस हुआ चाइना का, जो कि यहाँ से पीओके से निकल रहा है। अब इंडिया को इसीलिए प्रॉब्लम है बिकॉज ये पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर जो है, ये रोड जो है यहाँ से निकल रही है, जो कि एक इंडिया का पार्ट है। और यहाँ पे प्रॉब्लम यही आ रही है कि ये पाकिस्तान ने ज़बरदस्ती कब्जा रखा है और इस पे चाइना और पाकिस्तान मिलके यहाँ पे बिल्ड कर रहे हैं इंफ्रास्ट्रक्चर, जो कि नहीं होना चाहिए, बिकॉज ये पाकिस्तान का पर्सनल पार्ट नहीं है, उसने ये हथियार रखा है। और ये चीज़ चाइना को भी समझना चाहिए। और इंडिया जो है इसका शुरू से ही अगेंस्ट रहा है इस प्रोजेक्ट के, और अभी भी इंडिया की नज़र इसीलिए बनी हुई है कि अभी जो चाइना और पाकिस्तान की मीटिंग है इससे के क्या आउटकम आएंगे, बिकॉज यहाँ पे यूएसए हो गया या चाइना हो गया, ये पाकिस्तान की हेल्प कर रहे हैं। अभी यहाँ पे fatf की लिस्ट से भी पाकिस्तान बाहर आ चुका है, और अमेरिका को ही देख लो तो अमेरिका यहाँ पे उनको f16 jets ये सब सप्लाई कर रहा है, जबकि उसको पता है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा टेररिज्म है और उसके ऊपर कोई भी कंट्रोल अभी तक वहाँ पे नहीं किया जा रहा है। वहाँ का जो सरकार चलती है ना, वो भी आप कह सकते हो वो पूरी टेररिस्ट से कंट्रोल्ड रहती है, इसीलिए यहाँ पे इंडिया इसके अगेंस्ट है। बट यहाँ पे अमेरिका को भी समझना चाहिए और चाइना को भी समझना चाहिए कि वो जो इतनी हेल्प कर रहे हैं पाकिस्तान के, एक ना एक दिन ये उन पे भी गाज गिरने वाली है टेररिस्ट की, जो कि एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है यहाँ पाकिस्तान के नेबर्स की। इंडिया की तो बहुत ज़्यादा ही प्रॉब्लम है, आपको पता ही होगा, 11-26 का भी पता ही है सबको। और इसीलिए इंडिया यहाँ पे बहुत नज़र बनाए हुए है कि चाइना से उसको क्या-क्या हेल्प मिलती है, बिकॉज अगर यहाँ पे चाइना हेल्प नहीं करता तो पाकिस्तान की जो नैया है ना वो डूब जाएगी अल्टीमेटली। यहाँ पे पाकिस्तान के लिए रिकवर करना बहुत ज़्यादा ही मुश्किल हो जाएगा, बिकॉज जितना उसके ऊपर लोन है ना उसमें पूरी उसकी कंट्री बिक सकती है चाइना के हाथों, अगर ऐसा हुआ कि वो लोन पे बैक नहीं कर सका। यहाँ पे वो ग्वादर पोर्ट इसीलिए ले रहा है चाइना भी, बिकॉज वहाँ से इंडियन ओशन पे और इंडिया पे नज़र रखना उसके लिए एक आसान हो जाएगा। इंडिया को चारों ओर से जो है, यहाँ पे अगर आप देखोगे, इंडिया को जो है यहाँ पे चाइना चारों ओर से कवर कर रहा है ताकि उस पर नज़र बना रखे, बिकॉज अब जो इंडिया भी है अच्छी खासी पावर नेशन का, जो कि चाइना जैसे बड़े नेशन को टक्कर दे सकती है। इसीलिए यहाँ पे चाइना जो है हर जगह से इंडिया को कवर कर रहा है, चाहे वो श्रीलंका का पोर्ट हो, चाहे वो पाकिस्तान का पोर्ट हो, वो हर जगह से इंडिया को कवर कर रहा है ताकि वो इंडिया पे नज़र बना सके और इंडियन ओशन में जो भी इंडियन आर्मी की या इंडियन नेवी की हरकतें होती हैं उन पे नज़र बना रखे। इसीलिए ये इंडिया को थोड़ा अच्छे से देखना पड़ रहा है कि यहाँ पे एक्चुअल में क्या-क्या इसके रिजल्ट आने वाले हैं इस मीट के। और यहाँ पे अगर अब बात करें हम लोग, ये आप देख सकते हैं, ये जो लाइन आप देख रहे हो ये पूरा CPEC corridor का रूट है। ये रूट ऐसे ही जा रहा है, यहाँ पे ग्वादर पोर्ट तक ये जाएगा, ठीक है। यहाँ से पूरा ट्रेड जो है बाकी कंट्रीज़ के साथ चाइना के लिए भी ईजी हो जाएगा और चाइना इसीलिए यहाँ पे बहुत सारा इन्वेस्टमेंट कर रहा है इन छोटी-छोटी कंपनीज पे, ताकि ये क्राइसिस से बाहर ना निकल पाएँ और उसके बाद जो है यहाँ पे वो कंट्री का एक अच्छा खासा पार्ट वो ले सके। जैसे कि अभी श्रीलंका में हुआ था, वहाँ पे 99 ईयर की लीज़ के लिए वो उन्होंने पोर्ट हथिया लिया वहाँ का, क्योंकि वहाँ पे चाइना श्रीलंका को इतना ज़्यादा लोन दिया, इतना ज़्यादा लोन दिया कि वो पे बैक तो कर नहीं पाए और अभी जो श्रीलंका में क्राइसिस चल रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा बुरे हो रखे हैं। और वहाँ से अब इंडिया पे नज़र बनाए रखता है चाइना भी, इसीलिए यहाँ पे यूएसए भी जो है अभी तक यूएसए ने कुछ कमेंट करा नहीं है, बट वो भी कुछ खुश होगा नहीं, बिकॉज यहाँ पे वो चाइना से अभी वैसे भी उसके अच्छे रिलेशन नहीं चल रहे और इंडिया के भी अच्छे रिलेशन चाइना से नहीं चल रहे, खासकर जब तक xi जिनपिंग है तब तक तो इंडिया के रिलेशन चाइना से अच्छे नहीं होने वाले। और पाकिस्तान जो है अपने नेबर्स के आने के मतलब इंडिया के पास आने की जगह बाहर हर जगह चला जाएगा, बट इंडिया के पास नहीं आएगा। तो यही दिखाता है उसको कि कितना ज़्यादा वो डेवलप करना चाहता है और अपने नेशन को कैसे वो लेके जा रहा है अंधेरे की ओर। वहाँ के लोग बहुत परेशान हैं वहाँ की डेमोक्रेसी से, वहाँ पे कुछ हो नहीं रहा वहाँ के लोगों के लिए। अब यही है CPEC corridor के बारे में भी हमने डिस्कस करा और ये एक पार्ट है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का, जो कि अफ्रीका और मिडल ईस्ट से भी कनेक्ट करेगा, चाइना को एक्सेस देगा एक अच्छा खासा कि वो मिडल ईस्ट और अफ्रीका से कनेक्ट हो पाए, जिससे उसका कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा बचेगा और प्लस इंडियन ओशन पे भी वो नज़र रखेगा। तो ये था पूरा जो न्यूज़ थी ये यहाँ की आज की, ये पूरी न्यूज़ हो गई आपकी और सीपैक के बारे में भी हमने डिस्कस कर लिया। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल सब्सक्राइब कर लें ऐसी इंपॉर्टेंट अपडेट के लिए। तब तक के लिए शुक्रिया।